हेलो साथियों, नमस्कार। एक बार मैं आपको पुनः बता देता हूँ कि जो ऑनलाइन फॉर्म की डेट भाई, जो लास्ट डेट है कब है, डिफॉल्टर की लास्ट डेट कब है, ये सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में आपको दे देता हूँ, कब तक आपको भरना पड़ेगा ना। देखो भाई, सबसे पहले अपन को ये देखना होगा जो फ्रेश एडमिशन है, यानी जो पहली बार एडमिशन लेना चाहते हैं वो पंद्रह फरवरी तक आप फॉर्म भर सकते हो, ठीक है ना। और इससे अगला पॉइंट क्या है, या जो पहले पेपर दे चुके हैं अगली क्लास में एडमिशन लेना चाहते हैं वो भी पंद्रह फरवरी तक फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है भाई क्या, जिसका पेपर भाई क्या हो गया था डिफ़ॉल्ट, यानी जो फेल हो चुके थे, या कहा जाए तो जिनका पेपर बैक आया था और या जो प्रैक्टिकल नहीं दे पाए थे, तो वो अपने डिफॉल्टर के फॉर्म कब तक भर सकते हो, दस फरवरी तक आप भर सकते हो। ध्यान रखना, दस फरवरी तक तो डिफॉल्टर के फॉर्म भरे जाएंगे और फ्रेश एडमिशन और प्रमोटी एडमिशन पंद्रह फरवरी तक होंगे, ठीक है ना। इस बात को आपको ध्यान रख लेना है। और देखो भाई अगला पॉइंट, ये पॉइंट आपका काम का है नहीं। इसके बाद आता है रिवोल्यूशन रिजल्ट एग्जामिनेशन जून 2020, यानी जिसका रिजल्ट आया है वो उस पेपर में बैक हो गया है। यदि वो चाहते हैं कि भाई हम रिवोल्यूशन का फॉर्म लगाएं तो दोस्तों ये पंद्रह दिन तक अपने रिवोल्यूशन का फॉर्म लगा सकते हैं, यानी पंद्रह दिन के अंदर अंदर, यानी आपका रिजल्ट जिस तारीख को आता है तो उसमें आप पंद्रह दिन और जोड़ लेना, उसके अंदर अंदर ही अपन रिवोल्यूशन का फॉर्म लगा सकते हैं। सोलहवें दिन आपके फॉर्म को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। तो साथियों यही जानकारी आपके लिए थी, है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्या लिखा हुआ है, विशेष निर्देश, कृपया फॉर्म भरने हेतु अंतिम तिथि की प्रतीक्षा न करें एवं अंतिम तिथि से पूर्व ही आवेदन प्रक्रिया को पूर्ण कर ले। यदि किसी तकनीकी कारणों से अंतिम तिथि पर आप फॉर्म नहीं भर पाते हैं तो इसकी संपूर्ण जिम्मेदारी आपकी होगी दोस्तों, ठीक है ना। कहने का मतलब ये हुआ भाई, मान लो कई बार वेबसाइट नहीं चल पाती है तो भाई क्या करता है VMOU यानी वर्धमान जो यूनिवर्सिटी है कभी भाई डेट को बढ़ा भी देता है और कभी नहीं भी बढ़ाता है ना। तो आपको ऐसा नहीं करना है, पंद्रह तारीख से और दस तारीख से पहले पहले आपको फॉर्म को भर देना है। तो साथियों आज के इतना ही काफ़ी। यदि आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, जिस भाई बहनों ने कर लिया उसको बहुत बहुत धन्यवाद, कमेंट्स करना व शेयर करना, ठीक है साथियों। और मैं अगले वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि जो फर्स्ट ईयर व सेकेंड ईयर वालों को जिनको प्रमोट किया गया है, उनमें कई साथियों के भाई क्या है, पेपर बैक यानी एनसी दिखा रहा है। वो क्यों दिखा रहा है, इसका समाधान क्या है, मैं अगली वीडियो में आपको बता दिया जाएगा। तब तक के लिए साथियों, जय हिंद, जय भारत।